नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं। आज मैं आपको बताऊंगा जन्म कुंडली में कारक ग्रहों को कैसे देखना है। यानी कि आपकी जन्म कुंडली में यदि आप mesh lagn के हैं तो आपकी कुंडली में कारक, तटस्थ और अकारक ग्रह कौन-कौन से हैं। कारक ग्रह वो होते हैं यदि कुंडली में वो अच्छी स्थिति में बैठे हुए हैं तो आजीवन आपको सहयोग करेंगे, उनसे संबंधित आप ग्रह रत्न धारण कर सकते हैं। इसके बाद बारी आती है तटस्थ की। तटस्थ ग्रह वो होता है जो बहुत अच्छा और बहुत खराब, तो अगर उसकी बात की जाए तो वो निर्भर करता है कि किस स्थान में उसकी स्थिति है। अगर वो अच्छे स्थान में बैठा है तो वो कहीं ना कहीं अपनी दशा अंतर्दशा में आपको विशेष लाभ देगा, उसके उपाय किए जा सकते हैं, उसके रत्न धारण किए जा सकते हैं। वहीं जो अकारक ग्रह है उसके बारे में आपको ध्यान रखना है, उससे संबंधित रत्न आपको धारण नहीं करने हैं। कुंडली में यदि वो किसी विशेष, अ, अच्छे स्थान में नहीं बैठा तो वो कहीं विशेष नुकसान न पहुंचा दे, अतः उसकी दशा अंतर्दशा में आपको विशेष रूप से सावधानी बरतनी चाहिए। यहां गौर कीजिए कि मैंने मारक शब्द का प्रयोग नहीं किया, यानी मारक, मैंने ये नहीं बताया कि कारक और मारक, मैंने कहा कारक और अकारक, मारक नहीं। क्यों कहा ऐसा, आइए बताता हूं। कुंडली का ये जो अष्टम स्थान है इसे मृत्यु का घर कहते हैं और इसके स्वामी को मारकेश कहते हैं। अब जरा गौर करिए कि कुंडली के अष्टम स्थान को मारक तो कहते हैं, लेकिन यहां यह भी ध्यान देने वाली बात है कि कुंडली के अष्टम स्थान से मृत्यु के साथ-साथ आयु का भी विचार करते हैं। तो कोई जरूरी नहीं है कि सारे ग्रह जो इस कुंडली में अष्टम स्थान के मालिक होंगे वो मारकेश ही होंगे या मारक ही होंगे। अतः मैंने यहां शब्दों का जो, या मैंने नहीं शास्त्र ने प्रयोग किया अकारक, जो ग्रह कारक नहीं है वो अकारक होगा या तटस्थ होगा। तो आइए मैं समझाता हूं कि mesh lagn में वो कौन-कौन से ग्रह, ग्रह हैं जो कारक हैं, तटस्थ हैं और अकारक हैं। mesh lagn की बात करूं तो mesh lagn में सर्वाधिक कारक ग्रह, सर्वाधिक कारक गुरु होते हैं। वो भाग्येश हैं और वो सर्वाधिक कारक ग्रह, क्योंकि गुरु की मूल त्रिकोण राशि धनु है और वो भाग्य भाव में यहां पड़ती है। इसके बाद दूसरे कारक ग्रह सूर्य हो जाते हैं जो कि इस कुंडली में त्रिकोण के मालिक हैं। दोनों के दोनों लग्नेश के मित्र हैं। और अब बारी आती है खुद लग्नेश की, यानी मंगल की, तो वो भी यहां पर कारक हो जाते हैं। चंद्रमा जो कि इस कुंडली में सुख भाव का मालिक होता है वो यहां पर तटस्थ भूमिका में है, यानी आपकी कुंडली mesh lagn की है, चंद्रमा अच्छी स्थिति में है, तो चंद्रमा की दशा, अंतर्दशा, महादशा में आप चंद्रमा का उपाय करके इसे बेहतर और बना सकते हैं, इसका लाभ ले सकते हैं। यहां पर अकारक ग्रहों में सर्वाधिक अकारक ग्रह बुध, जो कि तीसरे और छठवें भाव का मालिक है, सर्वा-, सर्वाधिक अकारक ग्रह। इसके बाद इसी क्रम से दूसरा अकारक ग्रह बनेगा शुक्र, जो कि द्वितीय और सप्तम भाव का मालिक है।
और इसके बाद और क्रम से तीसरा शनि। तो ये तीनों अगर आप गौर से समझें तो बुध और शनि मंगल के शत्रु हैं, मंगल इनको अपना शत्रु मानता है। शुक्र की बात करूं तो शुक्र को मंगल अपना मित्र मानता है, लेकिन कुंडली में अगर आपको पता होगा तो दूसरा या तीसरा में से कोई एक भाव जातक के लिए, यहां पुनः शब्द सुनिएगा, मारक का काम करता है। दूसरा और तीसरा भाव, ग्रह नहीं, भाव मारक का काम करता है। इसके बाद अष्टम भाव और फिर ये सप्तम भाव को भी सामान्य मारकेश कहा गया है। सामान्य मारकेश, सबसे ज्यादा मारक भाव ये होता है, इसके बाद ये या इसमें से कोई एक और फिर इसके बाद सप्तम भाव। तो यहां पर तीन ग्रह अकारक हैं, तीन ग्रह कारक हैं और चंद्रमा तटस्थ है। राहु और शनि ये छाया, माफ करिएगा, राहु और केतु ये छाया ग्रह हैं, अतः इनकी परिस्थितियों को देखते हुए ये जिसके साथ बैठेंगे उसके अनुसार अपना फल देंगे, जिस स्थिति में बैठे होंगे उसके हिसाब से इनकी गणना की जाएगी। अब आइए मैं आपको वृषभ लग्न के बारे में बताता हूं। अगर वृषभ लग्न की बात करूं तो यहां पर देखिए कौन-कौन कारक हो रहा है। तो वृषभ लग्न में सर्वाधिक कारक शनि हो रहे हैं, क्योंकि वो एक त्रिकोण, त्रित्रिकोण और केंद्र के मालिक हैं और लग्नेश के मित्र भी हैं, अतः यहां पर सबसे ज्यादा वो कारक हो रहे हैं। बुध जो कि एक त्रिकोण के मालिक हैं वो भी यहां पर कारक हो रहे हैं। इसके बाद बारी आएगी सूर्य की, जो कि एक केंद्र सुख भाव के मालिक हैं, और मंगल जो कि एक केंद्र के मालिक हैं। आपने सुना होगा कि शुक्र के, शुक्र के ये दोनों मित्र नहीं हैं, विशेष रूप से सूर्य। फिर मैं कैसे उनको यहां पर कारक बता रहा हूं, तो यहां ध्यान दीजिएगा कि ये वृषभ लग्न है। मैं कभी मौका आएगा जब लग्नों पर समझाऊंगा तब समझाऊंगा कि क्यों इनको मित्र बताया और क्यों अकारक बताया। ये सारी बातें आप बस केवल ध्यान में अभी रखते चलिए। जब मैं जन्म कुंडली पर समझाऊंगा तो वक्त होगा मेरे पास पर्याप्त और मैं कायदे से आपको समझाऊंगा कि क्यों मैं ऐसा कहा था। तो यहां पर वैसे भी एक लाइन में समझा देता हूं कि यह वृषभ लग्न, वृषभ लग्न है क्या? यह कर्म का लग्न है। वृष का अर्थ होता है बैल। यह लग्न क्या दर्शाता है? कर्म को दर्शाता है। तो मंगल और सूर्य भी कहीं ना कहीं कर्म के ही प्रतीक हैं, इसीलिए यहां पर वो कारक है। यहां पर शुक्र खुद लग्नेश हैं और वो तटस्थ भूमिका में रहते हैं। लग्न के मालिक होने के बावजूद वे तटस्थ, क्योंकि यहां पर वो षष्ठम स्थान के मालिक, हालांकि लग्नेश को षष्ठेश का दोष नहीं लगता, लेकिन जब आप देखेंगे कि दो राशियों का जब घर आ रहा है तो ज्यादातर ग्रह अपनी पहली राशि में कारक और अपनी जो दूसरी राशि होती है उसमें तटस्थ भूमिका में। तो वृषभ जो लग्न है वो शुक्र का मूल त्रिकोण लग्न नहीं है, मूल त्रिकोण लग्न इनका तुला है, तो तुला में ये कारक होंगे, लेकिन यहां पर ये तटस्थ भूमिका में होंगे। इसका यह मतलब नहीं कि रिजल्ट नहीं करेंगे। जब इनकी महादशा, दशा, अंतर्दशा आएगी तब आप उस समय इनको अपने पक्ष में इनका ले सकते हैं, रिजल्ट करेंगे। और इस लग्न में सर्वाधिक अकारक ग्रह गुरु और चंद्रमा बनते हैं। गुरु अष्टमेश यहां होते हैं और चंद्रमा तृतीय भाव के मालिक। यहां पर तृतीय भाव मारक होगा। सामान्य मारक के रूप में यहां मंगल भी बनेंगे, लेकिन ये चूंकि नुकसान ज्यादा नहीं करेंगे, व्यय और परेशानियां थोड़ी बहुत खड़ी कराएंगे अपनी दशा अंतर्दशा में। तो आपको मैंने बताया वृषभ लग्न में कारक ग्रह कौन कौन से हैं। घबराइएगा मत, अगर कोई चीज समझ में नहीं भी आती है तो जब मैं जन्म कुंडली इससे संबंधित बताना शुरू करूंगा तो वहां बिल्कुल हर एक पॉइंट को सिद्ध कर दूंगा, आपके बिल्कुल समझ में आ जाएगा। आज अभी वो सारे उदाहरण जो नहीं दे रहा हूं वो उदाहरण वहां दूंगा। तो वृषभ लग्न में कारक ग्रह शनि, बुध, इसके बाद सूर्य, फिर मंगल, इसके बाद तटस्थ भूमिका में रहने वाले हैं खुद शुक्र, और चंद्रमा और गुरु को उन्होंने अकारक बना दिया। अब बारी आ जाती है मिथुन लग्न की, तो आइए उसके बारे में आपको बता दूं। तो मिथुन लग्न की अगर बात करूं, आपके सम्मुख है ये, इस लग्न में कारक ग्रह कौन-कौन है, तटस्थ कौन है और अकारक कौन है, आइए समझ लीजिए। मिथुन लग्न में शुक्र और शनि ये सर्वाधिक कारक हैं। शुक्र और शनि सर्वाधिक कारक हैं। बुध जो कि इस लग्न के मालिक हैं, लेकिन वो इस लग्न में मूल त्रिकोण नहीं होते, तो वो यहां पर तटस्थ भूमिका में रहेंगे। चंद्रमा को भी उन्होंने, जो कि द्वितीय भाव के मालिक हैं, तटस्थ भूमिका में अपने साथ रखा और सबसे अकारक इस लग्न में मंगल को उन्होंने बनाया। अब मेरी जरा बात को गौर से विचार कीजिएगा, जब मैंने उच्च और नीच ग्रह के व्यवहार को बताया था, उसको अगर थोड़ा सा इसमें आप जोड़ लेंगे तो दो मिनट में मेरी बात आपको समझ में आ जाएगी। यह बुध का घर है, बुध है कुमार, उसने विलासिता को और दास को सबसे ज्यादा बल दिया। चंद्र बुध जो है कुमार है, तो वो कहीं ना कहीं मां के साथ खड़ा हो गया, यानी मां को भी उसने बल दे रहने दिया। सबसे अकारक उसने पराक्रम को किया, तो उसने मंगल को सबसे ज्यादा अकारक माना। यानी कि अगर बात करूं तो मिथुन लग्न के जातकों के लिए मंगल की महादशा, अगर मंगल की प्लेसमेंट ठीक ना हो तो फिर बहुत खराब होने वाली होती है। या मिथुन लग्न वाले जातकों को यह गौर करने वाली बात है कि वो षष्ठम स्थान के मालिक बनते हैं, ऋण हो जाना, पैसे डूब जाना, इस तरह की स्थितियों से बहुत ज्यादा जूझना पड़ता है। गुरु और सूर्य को भी इसने अकारक माना, क्योंकि ये खुद राजकुमार है, गुरु यहां केंद्र के मालिक हैं, लेकिन ये ज्ञान को, सीधी सी बात है, जरा गौर करिए कि एक बालक को अगर आप ध्यान से देखें तो पढ़ने को कभी पसंद नहीं करेगा।
वो शिक्षा को बहुत ज्यादा पसंद नहीं करेगा। लेकिन हालांकि उनका आगे जाकर के अगर सम्मिलन किया जाए तो ज्ञान और वाणी अथवा बुद्धि दोनों का सम्मिश्रण ही होता है। लेकिन शुरुआत बहुत गौर करिए कि ऋषियों ने विचार जरूर किया होगा कि यहां दो केंद्र के मालिक हैं गुरु, लेकिन इसके बावजूद उनको अकारक कहा। क्यों कहा? क्योंकि शुरुआत में अगर बच्चे को, अगर बच्चे पर आप ये रिसर्च करें तो पाएंगे कि कभी वो शिक्षा को बहुत प्रेम से नहीं स्वीकार करता। हर बच्चे के साथ ऐसा होता है, गिने चुने ऐसे बच्चे मिलेंगे जो पढ़ाई में बहुत दिलचस्पी रखते हैं। वैसे भी नियम कहता है कि अगर बच्चे को पता हो कि कितने पृष्ठ से परीक्षा में आएंगे तो बाकी का पृष्ठ जीवन भर कभी ना पढ़े। तो ज्ञान को यानी गुरु को उसने यहां अकारक किया। मंगल को क्यों? क्योंकि वो काम से बचना चाहता है। सूर्य को क्यों? क्योंकि सूर्य राजा है, वो दबाव देगा करने के लिए, वो पिता है। तो इसलिए इसने अपने लग्न में इन तीनों को अकारक कर दिया। अब इसके बाद बारी आ जाती है कर्क लग्न की। आइए अब आपको कर्क लग्न समझा देता हूं, उसमें कौन से ग्रह कारक हैं, अकारक हैं और तटस्थ हैं। कर्क लग्न की अब बात करते हैं। कर्क लग्न में सर्वाधिक कारक मंगल होंगे और इसके बाद गुरु। मंगल यहां पर एक केंद्र और त्रिकोण के मालिक हैं। गुरु की बात करूं तो वो भाग्य भाव के मालिक बनते हैं। वो यहां पर सर्वाधिक कारक ग्रह हैं कर्क लग्न में। तटस्थ भूमिका में सूर्य, चंद्रमा और शनि होंगे। सूर्य की बात करूं तो द्वितीय भाव के मालिक, चंद्रमा खुद लग्नेश हैं। और शनि पर गौर करिएगा, मैं यहां समझाना चाहता हूं, चंद्रमा शनि को अपना शत्रु नहीं मानते, यह हमेशा से ध्यान रखिएगा। कोई जरूरी नहीं है कि जो एक ग्रह दूसरे को शत्रु मान रहा है वो सामने वाला भी उसको अपना शत्रु मानता हो। तो चंद्रमा शनि को शत्रु, चंद्रमा के कोई भी शत्रु नहीं है, चंद्रमा किसी को अपना शत्रु नहीं मानते। सो यहां पर शनि भी एक केंद्र के मालिक हैं और ये कारण बना यहां पर कि केंद्र के मालिक होने के चलते ही इनका अष्टमेश का दोष कम हो गया, अतः यहां पर वो तटस्थ भूमिका में रहेंगे। और अंतिम बारी आती है बुध और शुक्र की, जो इस लग्न में सर्वाधिक अकारक माने जाएंगे। यानी यदि आप कर्क लग्न के, अच्छा मैं यहां पर अगर चाहूं तो इसको आम जिंदगी पर घटा करके दो मिनट में आपको समझा सकता हूं, लेकिन वक्त लगेगा। जब कर्क लग्न की कुंडली बताऊंगा तब सिद्ध करूंगा कि क्यों मैंने बुध और शुक्र को अलग रखा था वहां पर, मैंने नहीं शास्त्रकारों ने, वो दो मिनट में समझ में आ जाएगा आपको। अब यहां पर इतना ही आप लोगों को ध्यान रख लेना है कि यदि आप कर्क लग्न के हैं तो आपके सर्वाधिक कारक ग्रह मंगल होने वाले हैं और गुरु होने वाले हैं। यानी कि अगर आपकी कुंडली में मंगल और गुरु की अच्छी स्थिति है तो मंगल गुरु से संबंधित रत्न आप धारण कर सकते हैं, आपको फायदा उनका होगा, उनकी दशा अंतर्दशा आपको सफलता दिलाने वाली होगी।
सूर्य, चंद्रमा और शनि, इनको भी आप अपने सपोर्ट में ले सकते हैं, ये आपको नुकसान नहीं पहुंचाएंगे। शुक्र और बुध की जो महादशा या अंतर्दशा होगी, अगर उनकी स्थिति कुंडली में अच्छी ना हो तो वो कहीं ज्यादा नुकसान पहुंचाने वाली होगी। तो प्रिय दर्शकों, आज मैंने मेष, वृष, मिथुन और कर्क चार लग्नों के बारे में आपको समझाया कि इस लग्न में कौन कारक है, कौन तटस्थ है और कौन अकारक है। आने वाले दिनों में आपको बाकी के जो बचते हैं ग्रह, माफ करिएगा राशि, उनके बारे में आपको बताऊंगा। आज समय पर्याप्त हो गया है, आज के लिए बस इतना ही। इजाजत दीजिए, कल पुनः आप सबके सम्मुख बाकी की राशियों को लेकर के हाजिर होऊंगा। तब तक के लिए नमस्कार।